Welcome back दोस्तों, मैं हूं अभी डीपीएस कार्स के कश्मीरी गेट शोरूम में और आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं tata tigor की। और ये जो वेरिएंट अपने सामने है ये है टिगोर का सीएनजी वाला वेरिएंट, एक्सएम वेरिएंट जो है वो रहने वाला है। यहाँ पे सीएनजी की प्रॉपर बैजिंग आप चेक कर सकते हो और एक्सएम वेरिएंट है तो आपको इसके अंदर स्टीरियो वगैरह जो है काफ़ी कुछ फीचर्स जो है वो मिल जाते हैं, like stereo speaker, steering control, चारों पावर विंडोज, तरीके के बहुत सारे जो फीचर्स हैं वो आपको इस वाली कार के अंदर, इस वाले वेरियंट के अंदर जो है कंपनी ऑफर कर देती है। और आज के इस वीडियो के अंदर हम इस कंप्लीट वेरियंट की बात करने वाले हैं कि कंपनी इस वाले वेरियंट में कौन कौन से फीचर्स ऑफर करती है, क्या इसके स्पेसिफिकेशंस रहने वाले हैं, प्राइस रेंज से लेकर कलर ऑप्शंस तक, इंजन आउटपुट से लेकर के माइलेज तक, A to Z complete detail इस कार के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। और ये 2024 वेरिएंट जो है वो अपना रहने वाला है, जिसका लोगो जो है वो चेंज हो चुका है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। अगर हम बात करें कार के फ्रंट पोर्शन से तो यहाँ पे कार का जो फ्रंट लुक है वो चेक कर लीजिए किस तरीके का जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे क्या कुछ फीचर्स रहने वाले हैं अगर हम उसकी बात करें, सबसे पहले आप यहाँ पे देखोगे ट्विन मैनुअल वाइपर जो है वो आपको यहाँ पे ऑफर किए गए हैं। नीचे की तरफ आते हैं, हेडलाइट जो है वो आपको यहाँ पे हेलोजन बेस देखने को मिल जाती है। इस तरफ आपको साइड टर्न इंडिकेटर जो है उसकी प्लेसमेंट मिल जाएगी। Grille complete piano black finish के साथ दी गई है, जिसके सेंटर में आपको टाटा का जो लोगो है वो मिल जाएगा। और ग्रिल के ठीक नीचे आप यहाँ पे देखोगे क्रोम लाइनिंग जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जो कि एक एज से लेकर के अपना दूसरे एज तक रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों लोअर पार्ट पे आते हैं तो फॉगलाइट वगैरह इस वेरिएंट में नहीं आती है, क्योंकि अपना लोअर वेरियंट जो है वो रहने वाला है। और यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट जो है वो देखने को मिल जाता है। बाकी कंप्लीट बॉडी कलर का जो बम्पर है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। बात करते हैं अगर हम कार के साइड वाले पोर्शन की, तो कार का जो कंप्लीट साइड व्यू है वो आप यहाँ पर एक फ्रेम में चेक कर सकते हैं किस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्या कुछ फीचर्स रहने वाले हैं, सबसे पहले आप देखोगे तो आपको यहाँ पे स्टील रिम जो है वो ऑफर किए गए हैं एमआरएफ के टायर्स के साथ में, और टायर सेक्शन रहेगा one seventy five sixty five R fourteen का। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिल जाती हैं, रियर में ड्रम ब्रेक्स दी गई हैं। बाकी आप ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह जो है वो चेक कर सकते हो, कितनी कुछ आपको जो है टिगोर में मिल जाती है। यहाँ पे आप चेक करोगे तो यहाँ पे आपको जो अपना फेंडर के ऊपर इंडिकेटर है उसकी माउंटिंग मिल जाएगी। आउटसाइड रियर व्यू मिरर जो है वो अपना मैट ब्लैक फिनिश के साथ है, इसको आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हो और मैनुअली ही फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हो। अंदर की तरफ आपको जो नोब है वो प्रोवाइड करी गई है, यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों पिलर्स की बात करें, कार का जो ए पिलर है वो बॉडी कलर का है, बी पिलर जो है वो बॉडी कलर का है, सी पिलर जो है वो भी बॉडी कलर का ही आपको मिल जाता है। डोर हैंडल्स भी आप यहाँ पे चेक करोगे तो अपने मिरर की तरह ही ये भी मैट ब्लैक फिनिश के साथ ही रहने वाले हैं। अब मूव करते हैं कार के रियर वाले पार्ट पर, आपको बताते हैं कि रियर से क्या कुछ रहने वाला है। तो कार का जो कंप्लीट रियर व्यू है वो आप यहाँ पर एक फ्रेम में चेक कर सकते हैं किस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्या कुछ मिलने वाला है, सबसे पहले आप यहाँ पे चेक करोगे तो एंटीने की जो प्लेसमेंट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। High mounted stop lamp Tigor के अंदर जो है वो काफी बड़े साइज का आता है। यहाँ पे आप चेक करोगे एलईडी बेस्ड यहाँ से लेकर के यहाँ तक रहने वाला है। विंड स्क्रीन के ऊपर आपको सीएनजी का प्रॉपर स्टिकर मिल जाएगा, टिगोर की प्रॉपर बैजिंग है, यहाँ पे टाटा का लोगो, आईसीएनजी की जो बैजिंग है वो आपको मिल जाएगी। आगे रियर की जो टेल लाइट्स है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। टेल लाइट को दोनों ही साइडों से जो है वो कनेक्ट करती हुई यहाँ पे आपको कुछ तरीके की क्रोम पट्टी जो है वो देखने को मिल जाएगी। नीचे की तरफ आते हैं, बॉडी कलर का जो बम्पर है वो आपको दिया गया है। दो पॉइंट के साथ जो पार्किंग सेंसर्स हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं।
रिफ्लेक्टर की जो प्लेसमेंट है और अपना बम्पर के ऊपर भी आपको एक क्रोम कलर का इंसर्ट जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो ये बात हो गई कंप्लीट इस कार के रियर की। बूट ओपन करने के लिए आपके पास ऑप्शन ये है, सबसे पहले आप चाहो तो की से जो है इसको ओपन कर सकते हो और दूसरा ऑप्शन ये है ड्राइवर साइड आने के बाद यहाँ पे आप चेक करोगे तो आपको यहाँ पे एक जो लीवर है वो मिल जाएगा।
तो बूट
इस लीवर को पुल करने के बाद जो है वो आप बूट को एक्सेस कर सकते हैं। बूट को ओपन करते हैं तो अपना कंप्लीट जो बूट की ओपनिंग है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, कुछ इतना जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पे
और टाटा के अंदर एक बेस्ट चीज़ ये लगने वाली है कि ये जो कंप्लीट पार्ट है ये अपना कवर्ड देखने को मिल जाता है। अगर आप चेक करते हो डिजायर वगैरह तो उसके अंदर ये पार्ट जो है कंप्लीटली एक्सपोज होते हैं। नीचे की तरफ देखोगे कितना कुछ स्पेस मिल जाएगा। तो ट्विन सिलेंडर वाली जो गाड़ी है वो रहने वाली है, जिसमें आपको काफ़ी अच्छा स्पेस जो है वो देखने को मिल जाता है। ट्विन सिलेंडर आप चेक कर सकते हैं। और स्पेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ इतना स्पेस जो है वो प्रोवाइड किया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो बूट स्पेस जो है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, कितना कुछ जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं कार के इंटीरियर में। तो दोस्तों आ चुका हूँ इस कार के इंटीरियर में और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो तो आपको यहाँ पे डुअल टोन का कॉम्बिनेशन जो है वो देखने को मिल जाएगा। लाइट ग्रे और अपना जो डार्क ग्रे है उसका कॉम्बिनेशन यहाँ पे रहने वाला है कंप्लीट कार के अंदर। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके स्टीयरिंग व्हील की, तो डी कट शेप के साथ जो स्टीयरिंग व्हील है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा with piano black insert. Steering wheel के ऊपर आपको steering mounted audio and calling control जो है वो प्रोवाइड किए गए हैं। इस स्टीयरिंग व्हील को आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से कुछ इस तरीके से टिल्ट एडजस्ट भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इस तरफ आपको मैनुअल हेडलाइट के कंट्रोल और इस तरफ आपको मैनुअल वाइपर कंट्रोल टॉगल्स जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। और अगर हम बात करें इस कार के अंदर मिलने वाले इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कुछ इस तरीके का डिजिटल टाइप जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको इस कार के अंदर ऑफर किया गया है। इसके अंदर आपको क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं, सबसे पहले अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पे आपको सेंटर में एक स्पीडोमीटर मिल जाएगा जो कि डिजिटल फॉर्मेट के साथ रहेगा। डोर अजार वार्निंग है, फ्यूल की इंडिकेशन यहाँ पे मिलेगी और सीएनजी की इंडिकेशन जो है वो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगी। बाकी इस तरफ आपको टैकोमीटर जो है वो प्रोवाइड किया गया है। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है लाइक ओडोमीटर, क्लॉक, किलोमीटर्स। इसके अलावा अगर आपने बाकी इन्फॉर्मेशन एक्सेस करनी है तो यहाँ पे आपको बटन दिया गया है, इसको प्रेस करके आप ट्रिप ए, ट्रिप बी और अदर इन्फॉर्मेशन को जो है वो एक्सेस कर सकते हैं। सेंटर में आते हैं तो ये अपना रहने वाला है मैनुअल म्यूजिक सिस्टम जो कि रहता है A M F M, U S B aux और ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के साथ में, जिसमें आपको टच का फीचर जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि अपना जो म्यूजिक सिस्टम है वो टच नहीं होता, बट यहाँ पे टच का रिस्पॉन्स जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर वार्निंग हजार्ड लाइट स्विच है, सेंटर में एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे CNG to petrol, petrol to CNG manual करने के लिए एक बटन जो है वो भी दिया गया है। बाकी साइड्स में आप देखोगे साइड अपने जो एसी वेंट्स है उसके ऊपर आपको पियानो ब्लैक और क्रोम इंसर्ट जो है वो देखने को मिल जाते हैं। Inside rear view mirror adjust करने के लिए यहाँ पे आपको एक नोब जो है वो प्रोवाइड करी गई है। नीचे आते हैं इनसाइड डोर हैंडल आपको मैट ब्लैक फिनिश के साथ मिलता है। चारों पावर विंडोज जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाती है विद विंडो लॉक के फीचर के साथ। प्लास्टिक फिनिश आता है इसके डोर पैनल्स के ऊपर, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। बाकी स्पीकर की जो प्लेसमेंट है वो रहने वाली है, टोटल चार स्पीकर जो है वो आते हैं इस वेरिएंट में। डोर पॉकेट से अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप चेक करोगे तो आपको बॉटल होल्डर वगैरह की जगह जो है वो भी मिल जाती है। नीचे की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ इतना स्पेस है। बोनट ओपन करने की लीवर आपको मिल जाएगा, तीनों पैडल्स आप चेक कर सकते हो। कोने में आपको एक डेड पैडल जो है वो भी प्रोवाइड किया गया है। आगे दोस्तों यहाँ पे आपको दो लीवर जो है वो मिल जाते हैं, एक फ्यूल लीड ओपन करने के लिए और दूसरा अपना बूट लीड ओपन करने के लिए। इसके अलावा आते हैं सेंटर में तो यहाँ पे आप चेक करोगे नीचे की तरफ आपको मैनुअल एसी और हीटर के कंट्रोल बटन जो है वो प्रोवाइड किए गए हैं। बारह वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। यूएसबी पोर्ट है, फोन स्टोरेज के लिए स्पेस जो है वो मिल जाएगा। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है ये वेरिएंट, जो कि आप यहाँ पे इसको गियर लीवर चेक कर सकते हो। इसके सराउंड में भी आपको सिल्वर फिनिश जो है वो देखने को मिल जाएगा। पार्किंग ब्रेक लीवर है क्रोम टिप के साथ, ट्विन कप होल्डर के लिए जगह है, यहाँ पे कुछ की स्टोरेज के लिए स्पेस है। पीछे के लिए आपको यहाँ पर एक बोतल होल्डर जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। ड्राइवर साइड जो अपना सनवाइजर है उसमें आपको जो है वो टिकट होल्डर मिल जाएगा। यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट रहने वाली है। Inside rear view mirror day night के एडजस्टमेंट फीचर के साथ आता है। को ड्राइवर साइड सनवाइजर है उसमें आपको ये ब्लैंक ही रहने वाला है और यहाँ पे आपको क्लासिकल टाइप का ग्रैब हैंडल जो है वो भी मिल जाता है। ग्लव बॉक्स की अगर हम बात करें तो ग्लव बॉक्स के अंदर आपको कुछ इतना स्पेस जो है वो मिल जाएगा, आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। तो डिसेंट साइज का जो ग्लव बॉक्स है वो आपको यहाँ पे ऑफर किया गया है। बाकी दोस्तों बात करें अगर हम सीट्स की तो यहाँ पे आपको जो फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री है वो ऑफर करी जाती है, जो कि आप चेक कर सकते हो, डुअल टोन के फिनिश के साथ आएगी। सेंटर में ट्राई एरो के डिजाइन जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। इस सीट को आप फॉरवर्ड बैकवर्ड कर सकते हैं आगे पीछे, और रिक्लाइन एंगल और डिक्लाइन एंगल में सेट कर सकते हैं, जिसका लीवर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये अपना रिक्लाइन एंगल सेट करने के लिए, और यहाँ से आपको हाइट अप एंड डाउन करने का जो ऑप्शन है वो मिल जाता है। ड्राइवर साइड में ये फीचर आपको प्रोवाइड किया गया है।
बात करते हैं अब इस कार के सेकंड रो की, तो सेकंड रो का डोर कितना कुछ ओपन हो जाता है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर भी आपको डुअल टोन का जो फिनिश है वो देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। बाकी अपने फीचर्स की बात करें, इनसाइड डोर हैंडल आपको मैट ब्लैक फिनिश के साथ दिया गया है, पावर विंडो कंट्रोल बटन, और यहाँ पे आपको रियर डोर चाइल्ड लॉक का जो फीचर है वो मिल जाता है। इसके दरवाजों में आपको स्पीकर मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे आप देखोगे बॉटल होल्डर की जगह आपको दी गई है। स्पेस काफ़ी अच्छा कुछ जो है वो आपको टिगोर के अंदर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। फिक्स टाइप के जो हेडरेस्ट है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। ये भी फिक्स्ड आएगा, वो भी फिक्स्ड है। सेंटर वाला जो है वो अपना छोटे साइज़ का रहने वाला है। तीनों हेडरेस्ट आपको फिक्स टाइप के यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं।
और सेंटर में आपको एक एलईडी बेस जो कैबिन लाइट है वो मिल जाती है। कुछ इस तरीके का कंप्लीट सेटअप जो है वो अपना रहने वाला है।
दोस्तों बात करें अगर कीज़ की तो आपको दोनों ही जो बेसिक सी कीज़ हैं वो इस वाले कार के अंदर देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों बात कर रहे हैं इस कार के अंदर मिलने वाले इंजन स्पेसिफिकेशंस की, तो 1.2 लीटर का आपको रेवोट्रॉन पेट्रोल इंजन इस कार के साथ ऑफर किया जाता है, जो कि सीएनजी मोड के ऊपर 54 किलोवाट की पावर और 95 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करके आपको देता है। दोस्तों बात आती है कलर ऑप्शन की, तो आपको तीन कलर की ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें आप ब्लू, ग्रे और व्हाइट कलर को चूज कर सकते हैं। और बात करें प्राइसिंग की दोस्तों, इस कार का शोरूम कॉस्ट आता है seven lakh seventy four thousand nine hundred rupees का। ऑन रोड कॉस्ट के लिए आप नीचे दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या विजिट कर सकते हैं डीपीएस कार्स के कश्मीरी गेट शोरूम में। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।